जब आप सुनते हैं कि किसी फंड का पिछले 5 सालों का रिटर्न 11% है, तो इसका क्या मतलब होता है? क्या इसका मतलब है कि अगर आपने 5 साल पहले इंवेस्ट किया होता, तो आपको टोटल 11% रिटर्न मिलता? या और कुछ? और क्या आपको SIP और One Time Investment दोनों पर सेम रिटर्न मिलता? अगर आप Mutual Fund Returns को सुनकर कन्फ्यूज हो जाते हैं, तो आप अकेले नहीं हैं। Mutual Fund Returns को समझना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। CAGR, Absolute Returns, XIRR वगेरा जैसे भारी वर्ट सुनकर मोस्टी लोग सहम जाते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। इस वीडियो में हम आपको Mutual Fund Returns के डिफरेंट टाइप्स के बारे में बताएंगे। और डिस्कस करेंगे कि ये किस तरह एक दूसरे से अलग हैं। अगर आप इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं। ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें, आपको इन नोटिफिकेशन मिल जाएं। चलिए शुरू करते हैं। सबी रिटर्न्स को आसानी से समझने के लिए हम Axis Blue Chip Fund का एक्जामपल लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं CAGR की। CAGR की फुल फॉर्म है Compounded Annual Growth Rate। किसी भी फटर्न की परफॉर्मेंस को डिस्कस करते समय, जो रिटर्न टाइप सबसे commonly use होता है, वो है CAGR। CAGR आपको आपकी Mutual Fund Investment की Compounded Growth Rate बताता है। चलिए इसे के एक्जामपल से समझते हैं। Mr. Vidant एक Marketing Executive है और उन्होंने 2015 में Axis Blue Chip Fund में 5 साल के लिए 1,00,000 रुपे इंवेस्ट किये। उन्होंने 22 जुलाई 2015 को 20.04 के NAV पर इंवेस्ट किया और उन्हें 5,000 यूनिट्स अलॉट हुए। अब 5 साल के एंड में 22 जुलाई 2020 को उन्होंने अपने इंवेस्टमेंस रिडीम किये और उन्हें 1,51,000 रुपे मिले। अब उनका इंवेस्टमेंट 51,000 रुपे बढ़ा, लेकिन उन्होंने कितना रिटर्न परसेंटेज अर्न किया और क्या ये FD जैसे किसी दूसरी इंवेस्टमेंट आप्शन से कम या ज्यादा था। ये आपको CAGR बता सकता है। चलिए देखते हैं कि ये कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो Mr. Vidant को 8.5% average annual returns मिला। इस तरह से आप different fund का 3, 7 और 10 years जैसे different time frame के लिए CAGR चेक कर सकते हैं। तो जब आप अगली बार fund के CAGR के बारे में सुने या देखें, तो समझ जाएए कि ये average annual returns हैं जो fund ने एक time period में generate किये हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको CAGR के बारे में कुछ जरूरी चीज़े जानने नी चाहिए। पहला, CAGR से आपको volatility की clear picture नहीं मिलती। इसको देखकर आपको ऐसा लग सकता है कि आपकी investment की linear growth हुई है या होगी। मतलब वो हर साल एक fixed rate से grow हुई है जबकि reality में investment की value हर साल different हो सकती है। जैसा कि उपर दिये गए example में सिर्फ 8.5% का CAGR देखकर आपको लग सकता है कि Mr. Vedant का investment हर साल 8.5% बढ़ा। लेकिन सचाए ये नहीं है। इसको और अच्छे तरीके से समझने के लिए चलिए देखते हैं कि Mr. Vedant के investment ने साल दर साल कैसा perform किया। जैसा कि आप देख सकते हैं investment के पहले साल के end में उन्होंने 0.35% का negative return earn किया। आगे हम देखते हैं कि दूसरे साल में उनके returns बढ़कर 15.82% हो गए। और तीसरे साल में ये 21.66% तक पहुँच गए। लेकिन 2019 में returns गिरे और उन्हें सिर्फ 2.06% का return मिला। जैसा कि आप देख सकते हैं CAGR investor को annual basis पर fund के return में आने वाले ups and downs के clear picture नहीं दिखाता है। ये हमें सिर्फ एक overall picture देता है। दूसरा, हालाकि CAGR mutual fund returns को calculate करने के लिए सबसे ज्यादा इस्तमाल किया जाने वाला और popular तरीका है। लेकिन इसकी एक limitation है कि ये periodic investments को account में नहीं लेता है। अगर उपर दियेगा example में investments साल भर में अलग-अलग dates पर की जाती तो CAGR returns की सही picture नहीं दे पाता। ये point-to-point returns calculate करने के लिए ideal है। इसलिए one time lump sum investment के लिए CAGR एक सही measure है। लेकिन SIP returns calculate करने के लिए नहीं। तो अगला सवाल ये उठता है कि अगर CAGR SIP investments के return को calculate करने का सही तरीका नहीं है। तो क्या है? उसके लिए है XIRR. What is XIRR? Lump sum investments के लिए CAGR सही है। लेकिन जहां different cash inflows और outflows होते हैं, जैसे कि SIPs में CAGR अच्छा measure नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि SIPs की हर installment एक नया investment होती है। और इसलिए हर amount अलग अलग time duration के लिए invest होता है। For example, 5 साल की SIP में आपकी पहली installment 5 सालों के लिए invest होगी, दूसरी installment 4 साल, 11 महीनों के लिए and so on। इस वजए से हर amount अलग period के लिए compound होता है। और फिर इन्हें एक साथ add करके overall compounded annual growth rate निकाला जाता है। इसे और बहतर तरीके से समझने के लिए हम फिर से Mr. Vedant का example लेते हैं, जिन्होंने Access Blue Chip Fund में invest किया था। लेकिन इस बार, lump sum की जगा वो 5000 रुपे का monthly SIP 22 July 2015 को 5 साल के लिए शुरू करते हैं। simplicity के लिए assume करते हैं कि बीच में कोई redemption नहीं होता है। तो अब Vedant हर महीने अलग price पे investment करेंगे और हर investment अलग duration के लिए invest रहेगी। इससे उनके yearly returns पर impact पड़ेगा और इसी कारण उनके overall returns पर असर पड़ेगा। अब जब XIRR calculate किया जाएगा तो हर investment का CAGR लिया जाएगा और फिर सभी को add कर दिया जाएगा। इस calculation के हिसाब से Vedant को SIP के थुरू invest करने पे 10.33% के yearly returns मिलेंगे। जब Vedant ने لمसम investment किया था तो उसे 8.5% का average annual return मिल रहा था। लेकिन जब वो SIP से invest कर रहे हैं तो हम देख सकते हैं कि उन्हें 10.33% का average annual return मिल रहा है। अब अगर Vedant ने बीच में one of investments की होती या कुछ funds withdraw कर लिये होते तो XIRR अलग होता। ऐसा इसलिए क्योंकि XIRR returns calculate करते वक्त हर cash flow को count करता है। आप Excel पर XIRR calculate कर सकते हैं लेकिन हमने इसे असान बना दिया है। आप ET Money पर scheme page पर किसी भी amount और duration के लिए हर fund के SIP returns देख सकते हैं। तो अभी तक हमने एक साल से ज्यादा hold की गई mutual fund investments के returns डिसकस किये हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि एक साल या उससे कम time की investment के returns कैसे calculate करें। उसका answer है absolute returns. What are absolute returns? Absolute returns और total returns का मतलब यह होता है कि आपने अपने investment से कितना gain या loss किया है। यह returns calculate करने का सबसे असान तरीका है। In fact, हम सभी ने school में इसके बारे में पढ़ा है। चलिए एक बार फिर से Mr. Vedant के investment का example लेते हैं। साल 2019 के end में Mr. Vedant की investment value 1,43,600 थी। और एक साल बाद उनकी investment बढ़कर 1,51,000 हो गई। उनके absolute returns होंगे। Absolute returns equals final value minus the initial value divided by initial value multiplied by 100 which is 1,51,000 minus 1,43,600 divided by 1,43,600 multiplied by 100 which comes up to 5.19%. हमारे example में year-on-year returns में दिये गए return figures absolute returns है। यह पिछले एक साल में fund द्वारा deliver किये गए exact return दिखाता है। इसलिए जब भी आपको equity fund चूज करें तब fund को उसके absolute या एक साल के return देकर judge ना करें। बलकि CAGR या XIRR यानि एक साल से ज्यादा के return के basis पर evaluate करें। इसे के साथ हम वीडियो के end में आते हैं। Top Mutual Funds के 0% Commission Direct Plans में फ्री में invest करने के लिए description में दिये गए link से ET Money App डाउनलोड करें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आएं तो like बटन प्रेस करें और अपने friends के साथ share करना ना भूलें। Until next time. Mutual Fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.